मिली Tauqeer Raza की लोकेशन, कहां छिपा दंगों का मास्टरमाइंड, घसीट कर लेकर आएगी पुलिस, मिलेगी रूह कपाने वाली सजा। नमस्कार, कैपिटल टीवी में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। अब वक्त हो चला है ऐसे मुद्दों पर विस्तार से बात करने का जो जनता, राज्य, देश और पूरी दुनिया पर असर डालते हैं। जहर उगलने के लिए एक मौलाना आजकल खूब सुर्खियों में आया। ज्ञानवापी मामले में कोर्ट के फैसले से वो इतना भड़क गया कि भीड़ इकट्ठा कर गिरफ्तारी देने की बात करने लगा। लेकिन जब उसे कोर्ट ने सबक सिखाते हुए Bareilly दंगों का मास्टरमाइंड घोषित किया, वो चुपचाप कहीं अपने बिल में छिप गया। लेकिन अब उसका सुराग हाथ लगा है। अब पुलिस उसे घसीट कर लेकर आएगी और जेल की हवा खिलाएगी। तो आज स्पेशल स्टोरी में इसी जहर उगलने वाले मौलाना की बात करेंगे और जानेंगे कहाँ छुपा बैठा है ये मौलाना। ज्ञानवापी मामले को लेकर 9 फरवरी को अपने समर्थकों के साथ गिरफ्तारी देने को बेताब रहे Maulana Tauqeer Raza Khan को पुलिस अब तक तलाश नहीं पाई है। पहले जिस Tauqeer Raza ने भीड़ इकट्ठा कर गिरफ्तारी के लिए प्रदर्शन किया, आज वो कहीं छिपा बैठा है। लेकिन इसी बीच जहर उगलने वाले मौलाना की लोकेशन हाथ लग गई है, जहां Mobile location के आधार पर Tauqeer Raza के दिल्ली की एक Dargah में शरण लेने की बात कही जा रही है। आपको बता दें कि कोर्ट ने तौकीर की गिरफ्तारी के आदेश एसएसपी धूले सुशील चंद्रभान को दिए हैं। इससे पहले कोर्ट ने Tauqeer Raza की गिरफ्तारी का आदेश प्रेम नगर इंस्पेक्टर आशुतोष रघुवंशी के बाद सीओ प्रथम संदीप कुमार सिंह को दिया था। सीओ पुलिस की स्पेशल टीम के साथ दिल्ली रवाना हुए थे। पुलिस टीम ने सर्विलांस के जरिए मौलाना के मोबाइल फोन का लोकेशन लिया, लेकिन लोकेशन श्रेणी सी और डी की ही मिली, जिसे Tauqeer Raza की गिरफ्तारी नहीं हो सकी। पुलिस के छूटे पसीने, दिल्ली में मिली लोकेशन। पुलिस पर आरोप लगा था कि मौलाना का मोबाइल फोन खुला होने के बाद भी गिरफ्तारी क्यों नहीं हो पा रही है। प्रेम नगर इंस्पेक्टर पर लापरवाही बरतने के मामले में एसएसपी जांच शुरू करा चुके हैं। अब इस बीच जब कोर्ट ने सीओ प्रथम को जिम्मेदारी दी तो लगा कि पुलिस आसानी से मौलाना तक अब पहुंच जाएगी। मंगलवार को पुलिस ने दिल्ली पहुंचकर मौलाना की तलाश शुरू की। मौलाना का मोबाइल फोन कभी खुलता तो कभी बंद होता दिखाई दिया। लोकेशन कभी हजरत निजामुद्दीन ओलिया की Dargah तो कभी ओखला तो कभी जामा मस्जिद की ओर आ रही थी। पुलिस जब एक मकान पर पहुंची थी तो मौलाना का नंबर बंद हो गया। थोड़ी देर बाद नई लोकेशन मिल गई और फिर टीम रास्ते से भटकती गई।
उनके परिचितों की लोकेशन भी बार-बार बदलती रही। रात आठ बजे जामा मस्जिद इलाके में मौलाना का मोबाइल फोन बंद हुआ तो फिर नहीं खुला। ऐसे में पुलिस को आशंका है कि वो दिल्ली में किसी Dargah में शरण लिए हुए है। टीम को सुबह कोर्ट में जवाब भी देना था तो आधी रात में सीओ अपनी टीम के साथ-साथ वापस Bareilly लौट आए। ऐसे में अब Tauqeer Raza की गिरफ्तारी के लिए कई टीमों को लगाया गया है। सीओ के नेतृत्व में 20 पुलिसकर्मियों की टीम मौलाना की तलाश में जुटी है। वहीं सीओ प्रथम संदीप कुमार सिंह के साथ-साथ नवंगत सीओ पंकज श्रीवास्तव को मौलाना की गिरफ्तारी की जिम्मेदारी दी गई है। एसपी सिटी राहुल भाटी ने बताया कि दोनों सीओ के अधीन तीन-तीन इंस्पेक्टर, दो-दो दरोगा और कांस्टेबल के साथ-साथ दस-दस पुलिसकर्मियों को लगाया गया है। सर्विलांस सेल और एसओजी की भी मदद ली जा रही है। गनर को चकमा देकर फरार मौलाना, गनर दिल्ली में खोज रहे लोकेशन। मौलाना के दोनों गनर Bareilly पुलिस की टीम को हजरत निजामुद्दीन Dargah के पास मिले। उन्होंने बताया कि सात या आठ मार्च को मौलाना अपने आवास से निकले और उनसे कहा कि हैदराबाद एक मीटिंग में जा रहे हैं, आप लोग घर पर ही रहे। इसके बाद से उनका पता ही नहीं चल रहा है, जबकि लोकेशन के हिसाब से मौलाना पूरे समय दिल्ली में ही रहे। पुलिस टीम ने दोनों गनर को फिलहाल दिल्ली में रहकर सुरागरशी करने को कहा है। सीओ प्रथम संदीप कुमार सिंह ने बताया कि कोर्ट ने अगली तारीख में वक्त दिया है। उम्मीद है कि इस तारीख में मौलाना को हर हाल में गिरफ्तार कर लिया जाएगा। Tauqeer Raza ने हमेशा जहर उगलने का काम किया है, जहां हाल ही में पिछले महीने की बात है जब Maulana Tauqeer Raza के भड़काऊ बयान के बाद एक बार फिर Bareilly जल उठा। पहले भी साल 2010 और 2012 में यहां दंगा हुआ था। उस दौरान जिले का माहौल बिगाड़ने के लिए कोर्ट ने उन्हें जेल भी भेजा था, लेकिन इस बार Maulana Tauqeer Raza खुलेआम घूम रहा था। वो फिर उसी तरह का माहौल बिगाड़ने की कोशिश में था और उसने PM Narendra Modi को लेकर भी विवादास्पद टिप्पणी की, आपत्तिजनक शब्दों का इस्तेमाल किया, जहां वो हल्द्वानी हिंसा की आग को Bareilly तक पहुंचाना चाहता था। जहां ज्ञानवापी पर आए कोर्ट के फैसले के बाद Bareilly में Maulana Tauqeer Raza ने जेल भरो आह्वान किया, जिसके बाद हालात तनावपूर्ण हो गए और जुम्मे की नमाज के बाद हजारों की संख्या में मुस्लिम समुदाय के लोग सड़कों पर उतर आए। नमाज के बाद Tauqeer Raza ने लोगों को संबोधित किया था और फिर गिरफ्तारी देने के लिए इस्लामिया ग्राउंड की तरफ भीड़ जाने लगी। इस दौरान उनके समर्थकों को रास्ते में पुलिस ने रोकने की कोशिश की, जिसे समर्थक भड़क उठे और उन्होंने बैरिकेड गिरा दी। पुलिस को पीटा गया, हिंदुओं को पीटा गया, उनकी बाइक तोड़ दी गई, उन्हें बचाने वालों को भी पीटा गया। इतना ही नहीं, एक फूल विक्रेता की दुकान में आगजनी, फिर शहमतगंज इलाके में पत्थरबाजी हुई।
और पत्थरबाजी करके माहौल बिगाड़ दिया गया, जिसमें कुछ लोग घायल हुए। मामले में डीएम ने कहा कि जांच कर रहे हैं और आरोपियों पर एफआईआर दर्ज कराई जाएगी। मौके पर भारी फोर्स तैनात है और लगातार फ्लैग मार्च किया गया। Tauqeer Raza ने लोगों को भड़काते हुए कहा कि अयोध्या और काशी नहीं भूलेंगे, मुस्लिमों को सताया जा रहा है। वहीं हल्द्वानी के बवाल पर कहा कि हमारे घर बुलडोजर चला दोगे और हम चुप रहेंगे, अब बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। बजरंग दल, शिवसेना और पीएम देश को बर्बाद कर रहे हैं, उसने शिकायत नहीं करना है क्योंकि वो बेईमान है। वहीं साल 2010 की बात करें तो Bareilly में Tauqeer Raza के भड़काऊ भाषण के बाद दंगाइयों ने पूरे शहर में जमकर तांडव करते हुए पेट्रोल पंप और पुलिस चौकी को फूंक दिया था, जिसके बाद Tauqeer Raza के साथ साथ 300 लोगों के खिलाफ गंभीर धाराओं में प्रेमनगर थाने में मुकदमा दर्ज कर गिरफ्तार कर जेल भेजा था। लेकिन राजनीतिक दबाव के बाद एक रात के बाद ही Tauqeer Raza को जेल से रिहा कर दिया गया। वहीं अब कोर्ट ने तगड़ा एक्शन लेते हुए Maulana Tauqeer Raza को साल 2010 में हुए Bareilly दंगों का मास्टरमाइंड घोषित कर सोमवार को कोर्ट में पेश होने को लिए समन जारी किया था, लेकिन मौलाना कोर्ट में पेश नहीं हुए। इस पर कोर्ट ने उनके खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी किया। इसके बाद से प्रेमनगर और कोतवाली पुलिस ने Maulana Tauqeer Raza के आवास के कई चक्कर लगाए, लेकिन वो नहीं मिला। इस पर इंस्पेक्टर आशुतोष रघुवंशी ने बताया कि मौलाना के घर पर पिछले कई दिनों से ताला पड़ा हुआ है। पड़ोसियों ने बताया कि मौलाना पिछले काफी समय से दिल्ली में है, उनका फोन भी बंद आ रहा है। वहीं Maulana Tauqeer Raza को गिरफ्तार कर कोर्ट में पेश करने में सीओ प्रथम की टीम भी नाकाम रही, जिस पर ADG fast track court Ravi Kumar Diwakar की अदालत ने तल्ख टिप्पणी करते हुए कहा कि आरोपी Maulana Tauqeer Raza Khan Bareilly जनपद का बहुत ही प्रभावशाली व्यक्ति है। उसके प्रभाव के कारण ही अभी तक उसकी गिरफ्तारी नहीं हो सकी है। इससे ये भी पता लगता है कि भारत में आम आदमी के लिए कानून अलग और प्रभावशाली आरोपी के लिए अलग है। अगर आम आदमी इस तरह का अपराध करता तो पुलिस ने उसे तुरंत गिरफ्तार कर जेल भेज दिया होता। आरोपी एक प्रभावशाली धार्मिक व्यक्ति है, इसीलिए गैर जमानती वारंट जारी होने के बाद भी बाहर खुला घूम रहा है। वहीं आपको बता दें कि एडीजे फास्ट ट्रैक कोर्ट से बुधवार को Maulana Tauqeer Raza के खिलाफ दोबारा से गैर जमानती वारंट जारी किया गया है। इस बार वारंट एसएसपी के नाम से संबोधित करके जारी किया गया है। मतलब कि 19 मार्च 2024 को मौलाना को गिरफ्तार कर पेश करने की जिम्मेदारी एसएसपी को सीधे तौर पर दी गई है। वारंट में मारपीट, हमला, बलवा, सेवन क्रिमिनल लॉ एक्ट और साजिश रचने जैसे वो सभी धाराएं लगाई गई हैं जिनमें मुकदमे में बाकी आरोपियों पर चार्जशीट लगी है। वहीं अब ये कहना गलत नहीं होगा कि 9 फरवरी को हजारों समर्थकों के साथ पुलिस को गिरफ्तारी देने पहुंचे Maulana Tauqeer Raza की हेकड़ी निकल गई है। अब पुलिस उसे ढूंढ रही है तो वो फरार चल रहा है। इस स्पेशल स्टोरी में फिलहाल के लिए इतना ही। फिर पेश होंगे नए मुद्दे के साथ। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV uttar pradesh. नमस्कार।
मैं राजनीति करता नहीं, पर राजनीति को बहुत गहरे तक समझता हूं। मैं लोगों के बीच रहता हूं, लोगों के मन को अच्छे से जानता हूं। पब्लिक और पॉलिटिक्स की हर नब्ज को खूब पहचानता हूं। संघर्ष की सियासत से सत्ता के सिंहासन तक मैं हर खबर से खरा सच निकालता हूं। ना कोई दौड़, ना कोई रेस। Capital TV Uttar Pradesh.
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।